Hello dosto, swagat hai aapka apne YouTube channel mein. आज हम ashwagandha plant ke bare mein baat karenge. दोस्तों, अश्वगंधा का प्लांट जो होता है विभिन्न प्रकार की bimariyon ko dur karne mein saksham है और आयुर्वेदिक में भी इसका बहुत ही ज़्यादा महत्व बताया गया है। तो दोस्तों, आइए हम ashwagandha ke bare mein कुछ सामान्य jankari ले लेते हैं। इसका वानस्पतिक नेम विथेनिया सोमनीफेरा है और यह सोलेनेसी कुल का सदस्य है और इसका जो मुख्य उपयोगी भाग है वो वैसे तो इसका जो पादप होता है वो संपूर्ण रूप से ही उपयोग में लाया जाता है, लेकिन मुख्य रूप से इसकी जो शुष्क मूल्य होती है उनका अत्यधिक महत्व है फ्रेंड्स। साथ ही इसका जो पादप है वो विभिन्न प्रकार के रोगों को दूर कर लेता है। तो ये इसकी जो मूल्य होती है वो शक्तिवर्धक होती है और इसका चूर्ण भी बनाया जाता है जो कि अन्य औषधियों के साथ ये टॉनिक्स के रूप में भी व्यापक रूप से काम में लेते हैं। मूलों से अश्वगंधारिष्ट नामक एक आयुर्वेदिक योग बनाया जाता है जो स्नायु दुर्बलताओं, स्नायु रोगों और श्वेत प्रदर आदि में भी उपचार में फ़ायदेमंद होती है। और इसी के साथ ही ashwagandha का उपयोग जो है उसकी चूर्ण का उपयोग बच्चों को दूध के साथ दिया जा सकता है, जिससे उनको काफ़ी ज़्यादा शक्ति प्रदान होती है और वो काफ़ी हेल्थी बनते हैं आपके बच्चे और कई प्रकार की भयंकर बीमारियों से भी वो बच सकते हैं। और इसकी जो पत्तियां होती हैं लेप्स, उसे अरंडी के तेल के साथ विषैले फोड़ों पर लगाने से भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। विषैले फोड़ों पर बांधने से हमारे जो दर्द होता है, पेन होता है, वो भी जल्दी ही जा चला जाता है और वो फोड़ा भी हमारे जल्दी ही ठीक हो जाता है। तो विषैली फोड़ों पर ये बांधी जाती हैं इसकी लिप्स। साथ ही इनका जो तेल होता है वो प्रसिद्ध नारियल तेल का एक घटक है और इस तेल की जो मालिश की जाती है, मतलब कई भी प्रकार के पेन हों जैसे कि जोड़ों का दर्द आदि में इसकी मालिश की जाती है इस तेल की, और बहरेपन में भी ये काफ़ी उपयोगी होता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसके जो ये हल्के हल्के, वैसे ये तो अभी का प्लांट है फिर भी इसमें लगे हुए ये सीड्स से अभी फल तैयार हुए हैं। इसमें एक आधा फूल है कहीं और इसके दो तीन ही सीड्स तैयार हुए हैं और ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर प्लांट है। वैसे तो ये आयुर्वेदिक दृष्टि से महत्व का है, फिर भी हम इसे लगा सकते हैं अपने घर में। वैसे तो ये घर में लगाया हुआ प्लांट नहीं है, आप देख सकते हैं हमने इसमें बेलपत्र का प्लांट लगाया था और ये कहीं से इसका सीड्स आ गया था साथ में सॉइल के और ये अपने आप ही इसमें ग्रो हो गया है। तो ये हमें लगाया हुआ प्लांट नहीं है, फिर भी इसमें आसानी से लग गया। तो हम प्लांट्स को, लगाए हुए प्लांट्स को हटाना नहीं चाहते थे। भाई प्लांट्स सबके लिए इम्पोर्टेंट होते हैं, मनुष्य को अच्छी हवा देते हैं, अच्छी सांस देते हैं, तो हमने इसको हटाना नहीं है। देख सकते हैं इसकी जो जड़ें हैं वो काफ़ी अंदर तक चली गई है। मैं इसको हिला डुला रही हूँ फिर भी ये मतलब बाहर नहीं आ रही है, इतनी इसकी जड़ें अंदर चली गई है प्लांट्स की। देख सकते हैं बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है, तो इतनी छोटी सी पॉली बैग में ये कैसे मतलब इसकी जड़ें होती, तो ये अंदर चला गया। और साथ ही ये, अ, न-, makoy का plant है, अ, जिसे काकमाची कहते हैं, और इसकी जड़ें भी काफ़ी अंदर तक चली गई हैं। आप देख सकते हैं ये जड़ें इसकी बहुत ही ज़्यादा अंदर तक चली गई है। तो ये makoy का plant है, इसके भी बहुत ज़्यादा उपयोग हैं। अगर आप देख सकते हैं, देखना चाहते हैं तो हमारे, अ, वीडियो में देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक में दे दूँगी इसका वीडियो, आप देख लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है ये भी। और ये तो आप, अ, देख सकते हैं इसमें इंसेक्ट्स भी लग गए हैं। तो ये makoy का plant जो है बहुत ही ज़्यादा आयुर्वेदिक दृष्टि से महत्व का है और इसका जो मुख्य रूप से utpati sthal है वो इंडिया ही है और विश्व के अधिकांश स्थानों पर पाया जाता है। शुष्क और अर्धशुष्क प्रदेशों में भी पाया जाता है, जिसकी ये Bharat में होता है, Pakistan में भी ये पाया जाता है, shrilanka में भी है, पर्शिया में भी है और ये कई प्रकार के अन्य दक्षिण अफ्रीका में भी ये पाया जाता है, भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में भी यह है और ट्रॉपिकल एरियाज़ में भी ये पाया जाता है। और Rajasthan में ये जंगली रूप में बहुतायत से ये उगता रहता है, तो ये एक जंगली पौधा भी हम इसे कह सकते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा Rajasthan में पाया जाता है। और ये plant जो आप दिख रहे हैं इस समय Rajasthan में ही है ये, तो हम Rajasthan के निवासी हैं तो, अ, हमारा ये plant बहुत ज़्यादा हर कहीं पर लग जाया है, लग जाता है, तो ये लग गया है प्लांट्स, इसमें हमने उगाया नहीं था फिर भी ये लग गया है। और नागौर में भी ये होता है। इसके अलावा बाड़मेर आदि Rajasthan के जो, अ, ज़िले हैं उसमें ये नागौर और बाड़मेर में भी बहुत ज़्यादा, अ, इसकी खेती होती है। और नागौरी, इसे ashwagandha Nagauri इसकी एक उत्तम, अ, व्यावसायिक किस्म भी है, इसलिए आप ध्यान में रख सकते हैं उसको। और इसका जो पादप होता है वो शाखित होता है, इसमें कांटे नहीं होते हैं फ्रेंड्स। और ये थोड़ा गंदे रंग का दिखाई देता है, आप देख सकते हैं इसका जो रंग है वो ज़्यादा, अ, सुंदर रंग नहीं दिख रहा है, ये गंदे से रंग का होता है। और 1.5 मीटर ये लगभग लंबा होता है। और इसका जो पादप होता है वो बारीक होता है, मतलब हरे सफ़ेद रोमों से आच्छादित भी होता है। और पत्तियां इसकी सरल अंडाकार होती है, सामान्य असमान आधार पर, अ, वाली होती हैं। और इसके पुष्पक्रम छत्र किए सीमाक्स होते हैं और ये काफ़ी झुंड में इसके प्राय पुष्प लगते हैं और कभी-कभी एकल भी लगते हैं। हरे पीले प्रकार के पुष्प होते हैं, फल छोटे होते हैं और गोल होते हैं, बेरी के समान के होते हैं और परिपक्व फल हरे भी होते हैं। जो आप देख सकते हैं ये फल जो है वो हरा है, लेकिन इसके जो फल पकने के पश्चात क्या हो जाते हैं, पूरे गुलाबी से रेड से हो जाते हैं एकदम, और उसको ही ज़्यादा इस्तेमाल में लिया जाता है।
ये ashwagandha का ये बीज है, फल है ये।
और इसके सीड्स जो है आप सब देख सकते हैं सफ़ेद कलर के ये सीड्स हैं। तो इसकी पादप जो है उसमें मूल्य मांसल व हल्के पीले रंग की होती हैं और झुर्रीदार होती हैं, खुरदरी सतह वाली होती हैं, स्वादहीन होती हैं, भंगुर होती हैं, आसानी से टूट जाती हैं। ताज़ा अवस्था में इसमें घोड़े जैसी गंध आती है, यानी अश्व जैसी गंध आती है, इसलिए इसका नाम अश्वगंधा पड़ा है। और मूलों में कई प्रकार के एल्केलॉइड्स होते हैं, जिसमें मुख्य रूप से सोमनीफेरिन है और विभिन्न प्रकार के अन्य एल्केलॉइड्स भी हैं। और सोमनीफेरिन, निकोटीन और विथेनेनिन जो है वो मुख्य रूप से एल्केलॉइड्स होते हैं। और ये आप देख सकते हैं हमारा पादप जो है इसमें एक ही फूल अभी तक खिला हुआ है और साथ ही पादप भी बहुत ज़्यादा ऊंचाई इसने ले ली है। तो अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें एंड साथ ही अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें फ्रेंड्स।
कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं कि हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको कैसी लगी और वीडियो पूरी देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching my video. अगली वीडियो में आपके साथ जल्द ही मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।